आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी ऊपर से एकदम Crispy Kothimbir Vadi, जो महाराष्ट्र की फेमस डिश है। Kothimbir Vadi को आप हरा धनिया का मुठिया भी बोल सकते हो। अभी विंटर सीजन में हरा धनिया बहुत ही फ्रेश और सस्ते मिलते हैं, तो इस तरह से विंटर सीजन में Kothimbir Vadi एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना। वैसे Kothimbir Vadi बहुत अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है, पर आज हमने बहुत ही सिंपल तरीके से बिना स्टीम किए बनाया है, तो एकदम जल्दी से बन जाती है। और Kothimbir Vadi को मैंने बिना फ्राई किए हुए कैसे Crispy बनाना है वो भी बताया है, जिससे जो फ्राई की हुई Kothimbir Vadi खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी आसानी से बनाकर एंजॉय कर सकते हैं।
जय जिनेंद्र, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। महाराष्ट्र की फेमस Kothimbir Vadi बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप हरा धनिया को एकदम बारीक चॉप कर दिया है और हरा धनिया को अच्छे से वॉश करके थोड़ा ड्राई कर देना है। अब इसमें एक कप बेसन का आटा ऐड करेंगे और वन फोर्थ कप चावल का आटा ऐड करेंगे। एक टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधी टीस्पून अजवाइन को क्रश करके ऐड करेंगे और एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून सूंठ पाउडर और दो टेबलस्पून सिंगदाना को दरदरा ग्राइंड करके फिर ऐड करेंगे। और इसमें आधी टीस्पून सौंफ पाउडर ऐड करेंगे। आप साबुत सौंफ भी ऐड कर सकते हो। वन फोर्थ टीस्पून garam masaa powder और एक से डेढ़ टीस्पून नमक ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून चीनी ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून नींबू का रस भी ऐड करेंगे। अब साथ में एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल भी ऐड कर देंगे। अब इसमें दो कप पानी ऐड करेंगे और बैटर तैयार करेंगे। तो ये बैटर बनाने के लिए मैंने कढ़ाई का ही यूज़ किया है, जो हम डायरेक्ट गर्म करने के लिए रख देंगे। तो आप चाहो तो नॉनस्टिक कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हो या फिर हैवी बॉटम की कढ़ाई यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, जिससे ये बेसन कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। तो देखिए इस तरह हमें अच्छे से बैटर को घोल देना है। तो हमने पहले डेढ़ कप पानी यूज़ किया था, अब आधा कप पानी ऐड करके यानी टोटल दो कप हमने पानी ऐड कर दिया है। अब अच्छे से घोल देंगे, जिससे बैटर में एक भी लम्स नहीं रहेगी। चुटकी भर हींग भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ बैटर बनकर तैयार है। तो मैंने यहाँ गैस पर कढ़ाई को चढ़ा दिया है। अब गैस की फ्लेम शुरू में मीडियम टू हाई रखेंगे और चम्मच से चलाते रहेंगे। तो हमें बैटर को कंटिन्यूस चलाते रहना है, नहीं तो ये बैटर कढ़ाई में चिपक जाएगा। और देखिए जैसे बैटर गर्म होते जाएगा वैसे ये बैटर थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, तो हमें चम्मच से कंटिन्यूस चलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये बैटर में लम्स हो जाएंगे और बैटर कढ़ाई में चिपक जाएगा। तो देखिए इस तरह से Kothimbir Vadi बनाना बहुत ही सिंपल है और हमें अलग से स्टीम करने की भी ज़रूरत नहीं है और ये जल्दी से बन जाती है। तो जब कोई गेस्ट आए तब भी आप लंच या डिनर के साथ में हम साइड डिश में एज अ फरसान के लिए भी बनाकर सर्व कर सकते हैं और ये सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट में बन जाती है। तो देखिए इस तरह बैटर गाढ़ा हो जाएगा और ये सात से आठ मिनट में गाढ़ा हो जाता है। इस तरह थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम कर देंगे और इसे हम वापस चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे ये बेसन अच्छे से पक भी जाएगा। और आप देख सकते हो कि बैटर ने कढ़ाई भी छोड़ दिया है। तो इस तरह हो जाएगा तो बेसन पक गया है। अब हम इसी स्टेज पर गैस बंद कर देंगे और ऑयल से ग्रीस की हुई प्लेट में हम बैटर डाल देंगे। तो ये बैटर जब गर्म होगा तभी हमें ये प्रोसीजर थोड़ा फटाफट करना है। तो सारा बैटर प्लेट में डालने के बाद तुरंत हम इसे स्प्रेड कर देंगे, नहीं तो ये बैटर जल्दी से ठंडा हो जाएगा। और ये बैटर जब गर्म हो तब भी हम इस तरह कटोरी से थोड़ा स्प्रेड कर देंगे और तुरंत ऊपर हम सफ़ेद तिल भी स्प्रिंकल कर देंगे। और कटोरी को भी हमें ऑयल से ग्रीस करके फिर इस तरह प्रेस करना है, नहीं तो बैटर कटोरी में चिपक जाएगा। और ये सफ़ेद तिल भी तुरंत चिपका देना है, नहीं तो बैटर थोड़ा ड्राई हो जाएगा तो चिपकेंगे नहीं। अब ये आठ से दस मिनट ठंडी होने के बाद हम इस तरह नाइफ से पीस कर लेंगे। तो Kothimbir Vadi को कट करने से पहले ठंडी होने देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो टूट जाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ मीडियम साइज़ के स्क्वायर टुकड़ों में कट कर दिया है। आप चाहो तो इससे भी छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हो। तो देखिए हमने प्लेट में ऑयल भी लगा दिया था और ठंडी भी हो गई है, जिससे आसानी से डिमोल्ड हो जाएगी। और एक पीस आप पास से भी देख सकते हो, एकदम अंदर से सॉफ्ट बनती है। अब ठंडी होने के बाद हमने सारी Kothimbir Vadi को सेपरेट कर दी है। अब सारी Kothimbir Vadi सेपरेट करने के बाद हम इसे दो अलग-अलग तरीके से क्रिस्प बनाना बताऊंगी। तो जो छोटी-छोटी है उसे हम शैलो फ्राई करेंगे तो जल्दी से क्रिस्प हो जाएगी, और थोड़े बड़े टुकड़ों में है उसे हम फ्राई करेंगे। तो शैलो फ्राई करने के लिए नॉनस्टिक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और एक एक Kothimbir Vadi हम ऑयल से थोड़ी कोट कर लेंगे और शैलो फ्राई करेंगे। तो गैस की फ्लेम हमें मीडियम टू हाई रखनी है, जिससे ये जल्दी से क्रिस्प हो जाएगी। स्लो फ्लेम पर शैलो फ्राई करेंगे तो ये जल्दी से क्रिस्प नहीं होगी। तो देखिए यहाँ मैंने एक साथ में आठ से दस पीस को शैलो फ्राई करने के लिए रख दिया है। अब इसे हमें पलट पलट कर सारी बाजू से फ्राई कर लेना है। शैलो फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है, यानी एक बैच करने के लिए आठ से दस मिनट लगेगी। तो देखिए आप चाहो तो इस तरह से चिमटे से पलट पलट कर फ्राई कर सकते हो।
तो देखिए यहाँ एक बैच को मैंने फ्राई करने में आठ से दस मिनट लग गई है और सारी बाजू से मैंने क्रिस्प कर लिया है। अब एक पीस मैं पास से भी दिखा रही हूँ। देखिए ऊपर से एकदम Crispy बनती है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। अब मैं डीप फ्राई करके भी बताती हूँ। तो मैंने यहाँ ऑयल गरम करने रख दिया था और ऑयल भी अच्छे से गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी मीडियम टू हाई रखेंगे और एक एक Kothimbir Vadi ऑयल में डालने के बाद हम तुरंत पलटी नहीं करेंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद साइड चेंज करना है। तुरंत पलटी करेंगे तो ये टूट जाएगी, तो हमें तुरंत साइड चेंज नहीं करना है। अब एक से डेढ़ मिनट के बाद साइड चेंज कर देंगे और गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम कर देंगे। अब स्लो टू मीडियम फ्लेम पर Kothimbir Vadi को हमें एकदम क्रिस्प कर लेना है। तो एक बैच फ्राई करने के लिए हमें चार से पाँच मिनट लगेगी। तो देखिए पलट पलट कर मैंने सारी बाजू से Kothimbir Vadi को क्रिस्प कर लिया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और इसी तरह हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो दूसरा बैच फ्राई करने वक्त वापस हमें गैस की फ्लेम हाई कर देनी है और तुरंत हम Kothimbir Vadi को ऑयल में डाल देंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार महाराष्ट्र की फेमस Kothimbir Vadi बनकर तैयार है। तो फ्राई की हुई Kothimbir Vadi ज़्यादा Crispy बनती है और लंबे समय तक Crispy रहती है। तो देखिए ऊपर से Crispy और अंदर से सॉफ्ट बनती है। तो आप भी विंटर में Kothimbir Vadi को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी। Thank you so much for watching.